अब हम बात करेंगे भारत में हुए लोकप्रिय प्रतिरोध जो कि 1800 ईस्वी से पहले के हुए। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी से पहले भारत में का जो अन्य वर्ग था, चाहे वो संन्यासी थे, किसान थे, या फिर इसी के साथ साथ कारीगर थे, या इसके अतिरिक्त अन्य जातियाँ थी, उनके द्वारा ब्रिटिश शासन के प्रति जो है प्रतिरोध किए गए। तो इसके पीछे बहुत से कारण उत्तरदायी रहे। पहला तो अंग्रेज़ों की जो विस्तारवादी नीति थी, उस विस्तारवादी नीति के अंतर्गत जो भारत के जनजातियाँ थी, उनके क्षेत्रों में छेड़छाड़ की गई और इसलिए ये प्रतिरोध हुए। दूसरा, अंग्रेज़ों की जो भू राजस्व प्रणालियाँ थी, जिसमें कि अत्यधिक लगान जो था लगा दिया गया किसानों पर, जनसाधारण पर, तो इससे भी लोग नाराज़ हुए और प्रतिरोध किया गया। तीसरा, बेरोजगारी। भारत में अंग्रेज़ों ने जो नीति अपनाई, जिसके तहत जो औद्योगिक क्रांति एक प्रकार से आई, जो कारखाने लगाए गए, तो इससे क्या हुआ कि भारत का जो गाँव का जो कारीगर था वो बेरोजगार हो गया और इस बेरोजगारी के कारण उन्होंने अंग्रेजी शासन के विरुद्ध अपना जो प्रतिरोध था उसको प्रकट किया। फिर संपत्ति का दोहन, भारतीय जो संपत्ति थी अंग्रेज़ों ने उसका दोहन करके आर्थिक तौर पर भारतीयों को जो कमज़ोर था वो बना दिया और इस आर्थिक संपत्ति के दोहन के कारण भी प्रतिरोध हुए। फिर आदिवासी असंतोष, आदिवासियों के क्षेत्रों में वही उनके धर्म, उनके क्षेत्रों, उनकी अर्थव्यवस्था के ऊपर के साथ जब छेड़छाड़ की गई तो उन्होंने भी प्रतिरोध किया। फिर मिशनरी का प्रचार, ईसाई जो मिशनरियाँ थी उन्होंने ईसाई धर्म का प्रचार करके जो भारतीय जनता थी उनके धर्म को चोट पहुंचाई और इसलिए भी प्रतिरोध हुए। फिर ब्रिटिश शासन की नीतियाँ, ब्रिटिश शासन की जो गलत नीतियाँ थी उसके कारण भी प्रतिरोध हुए। और फिर है सामाजिक सुधार, सामाजिक सुधार जो किए गए बेशक वो हमारे समाज के लिए सही थे, लेकिन उस समय के जो लोग थे उनको लगा कि उनके समाज के साथ छेड़छाड़ की जा रही है और इसके कारण भी उन्होंने प्रतिरोध किए। तो ये कुछ कारण थे प्रतिरोध के। अब लेंगे हम कुछ जो प्रतिरोध हुए अठारह सौ सत्तावन से पहले। सत्रह सौ सत्तावन से लेकर अठारह सौ छप्पन के मध्य में ईस्ट इंडिया कंपनी के विरुद्ध भारत के विभिन्न भागों में अनेक विद्रोह हुए। तो पहला सन्यासियों का विद्रोह। ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल में हुआ यह प्रमुख विद्रोह था। सन्यासियों का सबसे महत्वपूर्ण बंगाल में हिंदू संन्यासी और मुस्लिम फ़कीरों के द्वारा अंग्रेज़ों के विरुद्ध सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में आरंभ हुआ और इस विद्रोह का प्रमुख कारण था बंगाल में अंग्रेज़ी शासन जब स्थापित हो गया। तो इस अंग्रेज़ी शासन की स्थापना होने के अंतर्गत ये जो संन्यासी थे, जो कि पवित्र स्थानों पर आते जाते थे, उनके ऊपर प्रतिबंध लगा लिया क्योंकि अंग्रेज़ी सरकार इनको भ्रम, इनको भ्रमणशील लुटेरे समझती थी और धर्म की आड़ में उनको लगता था कि ये लोगों को लूट कर उनकी हत्याएँ कर देते हैं। तो संन्यासी इससे बहुत ही हताश हुए, निराश हुए और इसके कारण उन्होंने क्या किया कि प्रतिरोध कर दिया। 1770 ईस्वी में भारत में अकाल पड़ा। ब्रिटिश शासन के अंतर्गत कुछ भी नहीं, लोगों को कोई सहायता नहीं पहुंचाई गई। तो क्या किया सन्यासियों ने, उनका एक नेता जिसका नाम था मजनू शाह, उसके नेतृत्व में विरोध कर दिया और अंग्रेजी कारखानों पर आक्रमण करके लूटपाट की गई। ये कार्यवाहियाँ लगभग आने वाले पचास वर्षों तक जारी रही। जो बंकिम चंद्र चटर्जी थे, उनके उपन्यास आनंद मठ का जो कथानक है वो इसी विद्रोह पर आधारित है। फिर दूसरा फतेह शाही विद्रोह। फतेह शाही विद्रोह बिहार में अंग्रेज को स्थानीय ज़मींदारों के विद्रोह का सामना करना पड़ा। नेतृत्व हुसैनपुर के ज़मींदार फतेह शाही ने किया। सत्रह सौ बहत्तर में अंग्रेज़ों के विरुद्ध बगावत जो थी ये कर दी। अंग्रेज़ों ने उनसे बकाया भू राजस्व वसूलने का प्रयास किया। फतेह शाही ने कंपनी द्वारा नियुक्त भू राजस्व ठेकेदार गोविंद राम की हत्या कर दी और इस तरह से अंग्रेज़ों ने उसकी जागीर को छीनकर निकट के वसंत शाही को उसकी जो जागीर थी वो सौंप दी। तो ये वो सहन नहीं कर पाया। 1775 को वसंत शाही को मार दिया गया। जो अन्य ठेकेदार थे भू राजस्व से संबंधित, वो भी इससे भयभीत हुए और वे अपने भू राजस्व का एक चौथाई भाग जो थे उसे फतेह शाही को देने लगे। तो ये प्रतिरोध भी काफ़ी समय तक चलता रहा। फिर है चुआर विद्रोह। मिदनापुर में चुआर जनजाति ने भी विद्रोह कर दिया। 1760 में ये अंग्रेज़ों के अधीन आ गया था। तो अंग्रेज़ों द्वारा लगातार जो कर था वो बढ़ाए जाने से और उनकी आर्थिक नीतियों से लोगों में असंतोष था। सत्रह सौ अड़सठ में जगन्नाथ राजा जगन्नाथ ढाल के नेतृत्व में अंग्रेज़ों के विरुद्ध विद्रोह किया। अठारह सौ ईस्वी में विद्रोह का नेतृत्व मदहाब सिन्हा ने किया। 1832 में गंगा नारायण ने किया। अंग्रेजी सेना उन पर नियंत्रण पाने में बहुत बाद में जाकर सफल हुई। इसके बाद चुआरों के बाद भीलों का विद्रोह। भीलों ने भी विद्रोह किया। ये महाराष्ट्र के औरंगाबाद और खानदेश जिलों के पहाड़ी क्षेत्रों में रहते थे। 1818 में अंग्रेज़ों ने उनके प्रदेशों में अधिक पर अधिकार कर लिया। ये स्वतंत्रता प्रिय थे, सहन नहीं कर पाए इस परतंत्रता को। अठारह सौ अठारह उन्नीस में उन्होंने विद्रोह कर दिया अंग्रेज़ों के विरुद्ध। 1846 तक जो है ये जारी रहा। अंत में भीलों के साथ इनका एक समझौता हुआ। फिर है विजयनगरम के राजा का विद्रोह। विजी राम राजे का शासन था विजयनगर में, तो शक्तिशाली सेना थी उसकी। अंग्रेज़ जो थे उसके ऊपर अधिकार करना चाहते थे। सत्रह सौ चौरानवे में कंपनी ने राजा को अपनी सेना भंग करने का आदेश दिया और उसे तीन लाख की भेंट देने के लिए विवश किया। विजी राम ने इन शर्तों को स्वीकार नहीं किया और ईस्ट इंडिया कंपनी ने उसकी जागीर जब्त कर ली। विजी राम ने सत्रह सौ चौरानवे ईस्वी में इसलिए विद्रोह कर दिया। अपने चार हज़ार सैनिकों के साथ अंग्रेजी सेना का सामना किया। अंत में वो लड़ता हुआ मारा गया। बाद में उनके पुत्र नारायण राजे ने भी संघर्ष को जारी रखा और उसके अधीन हजारों लोग जो थे ये इकट्ठे हुए। अंग्रेज़ों ने नारायण राव के साथ आगे चलकर समझौता कर दिया। आगे है खुर्दा का खुर्दा के राजा का विद्रोह। 1803 में उड़ीसा को भी अपने राज्य में अंग्रेज़ों ने मिला लिया तो खुर्दा के शासक ने, जो कि एक शक्तिशाली जमींदार था, 1804 में अंग्रेज़ों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। अंग्रेज़ों ने इस विद्रोह को बड़ी आसानी से कुचल दिया। इसके पश्चात किसानों ने जगबंधु के नेतृत्व में विरोध, विद्रोह जो था जारी रखा। 1825 में जगबंधु ने आत्मसमर्पण कर दिया और तब शांति यहाँ पर स्थापित हुई। फिर फिर है पौलीगारों का विद्रोह। विजयनगर साम्राज्य के अंतिम वर्षों में पूर्वी घाट के जंगलों और पहाड़ी क्षेत्रों में रहने वाले पौलीगारों ने अपनी स्वतंत्रता की घोषणा कर दी। सत्रह सौ निन्यानवे में टीपू सुल्तान को पराजित करने के पश्चात अंग्रेज़ों ने उनकी ओर ध्यान दिया। अंग्रेज़ों ने पोलीगारों के विरुद्ध सैनिक अभियान छेड़ा। इस अभियान, ये अभियान सत्रह सौ निन्यानवे से अठारह सौ नौ ईस्वी तक चलता रहा। पोलीगारो गुरिल्ला युद्ध पद्धति के द्वारा अंग्रेज़ों के साथ लड़ते रहे और काफ़ी जो है नुकसान अंग्रेज़ों को पहुंचाया। और एक तो इन, इनको जो था ये फ्रांसीसियों का भी समर्थन प्राप्त था। फिर है बघेरा विद्रोह। पोलीगारों के साथ साथ बघेरा ने भी विद्रोह कर दिया गुजरात में। ओरवा ओरवा मंडल में ये रहने वाले थे। बड़ौदा के गायकवाड़ ने अंग्रेजी सेना की सहायता से बघेरों को ज़बरदस्ती अधिक कर वसूलने का प्रयास किया तो भड़क उठे। 1818-19 में अंग्रेज़ों के साथ जो है उन्होंने एक प्रकार से ये युद्ध किया। फिर इसके पश्चात खासी विद्रोह। असम की पहाड़ियों में ये खासी जो थे ये रहती थी जनजाति। तीरथ सिंह के नेतृत्व में किया ये लोकप्रिय शासक था। और अगला है कोली विद्रोह। कोलियों का विद्रोह। कोली कबीले के लोग कच्छ की सीमा से लेकर पश्चिम घाट तक फैले हुए थे। सैनिक काम किया करते थे, सामंतों के दुर्गों की रक्षा करते थे। अंग्रेजी शासनकाल में इन दुर्गों को तोड़ दिए जाने के कारण बेरोजगार हो गए और इसलिए अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने के लिए ये बाधित हुए। 1824 में अंग्रेजों के विरुद्ध गुजरात में विद्रोह का झंडा जो है बुलंद किया। बम्बई से एक सेना को इस विद्रोह को कुचलने के लिए भेजा गया, पर विद्रोहियों ने इस सेना को पराजित कर सबको चकित कर दिया। इसके बाद है मोपला विद्रोह। तो मोपलाओं ने भी विद्रोह किया। ये मालाबार के रहने वाले थे और कृषि का काम करते थे, हिंदू ज़मींदार थे और जो रियाया थी वो थी मुसलमान। तो ये हिंदू ज़मींदार इनके ऊपर अत्याचार करते थे। तो इन्होंने क्या किया, जो ज़मींदार थे उनके विरुद्ध विद्रोह कर दिया। 1836 में ये विद्रोह किया, 1840 तक ये जारी रहा। ज़मींदारों और महाजनों की हत्याएं की गई। अंग्रेज़ों ने इस विद्रोह में इनका साथ दिया ज़मींदारों का, और बाद में बड़ी कठिनाई से इसके ऊपर काबू पाया गया। फिर है फरैज़ी विद्रोह। शरीयतुल्ला हाजी हरि शरीयतुल्ला बंगाल के फरीदपुर ज़िले में ये जो था आंदोलन हुआ। तो 1804 ईस्वी में प्रचार किया, सामाजिक धार्मिक कुरीतियों का खंडन किया। अंग्रेजों, अंग्रेजी शासन का अंत करने और मुस्लिम शासन की पुनः स्थापन करने का प्रचार किया। और अठारह सौ सैंतीस में शरीयतुल्ला की मृत्यु के बाद उसके बेटे दूदू मियाँ ने जो है इसको जारी रखा। तो इस तरह से ये कुछ लोकप्रिय विरोध हुए। इसके अतिरिक्त अहोमों ने, वहाबियों ने, इसके साथ साथ संथाल का जो विद्रोह थे या विरोध थे ये भी जारी रहे। तो भारत में लोकप्रिय ये प्रतिरोध जो थे अठारह सौ सत्तावन ईस्वी से पहले हुए।